एंटरटेनमेंट एक हमारे लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है आज की डेट में। हम कई दिन तो घर के अंदर लॉक रहे क्योंकि माहौल ऐसा था, पैंडेमिक से कोई भी नहीं बच सका, कहीं भी किसी भी कंट्री में हम नहीं बच सके। अब एंटरटेनमेंट में सबसे बड़ा हमारे पास साधन है, सबसे बड़ा रिसोर्स है टेलीविज़न, टीवी। कि टीवी कहाँ होना चाहिए? दो घंटे से लेकर के एक घंटे से लेकर के छः छः घंटे, सात सात घंटे हम लोग on an average TV watch करते हैं। आजकल आप अपने मोबाइल पर भी देख लेते हैं एंटरटेनमेंट से कई चीज़ें, लेकिन मैक्सिमम अगर आप अच्छी एफुलेंट फैमिलीज़ में जाते हैं तो you have big TV screens. तो वो टीवी स्क्रीन कहाँ लगी हुई है इस पर मैटर करता है आपकी प्रॉस्पेरिटी कैसी आएगी। दिशाएं यहाँ मैटर करती हैं। एंटरटेनमेंट तो है, साथ-साथ आपका दिमाग जुड़ा हुआ है, आपका समय लग रहा है, इन सब चीज़ों को देखना है। मैं कई दिशाओं के बारे में बताऊंगा कि टीवी यहाँ है तो उसका रिजल्ट क्या है, टीवी यहाँ है तो उसका रिजल्ट क्या है। हम गिव एंड टेक की बात करते हैं, हम किसी से भी कुछ लेते हैं, उनको कुछ देते हैं। तो इसी तरीके से दिशाएं भी हमें लेती हैं और देती हैं हमें। तो अगर हमारा टीवी दक्षिण दिशा में लगा हुआ है, साउथ दिशा में लगा हुआ है, तो साउथ दिशा यमराज की दिशा मानी जाती है, प्रखर सूर्य की दिशा मानी जाती है। अगर आप हमेशा दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे टीवी साउथ की तरफ देखते हैं तो हार्डशिप्स आपकी लाइफ में आती हैं, आपका माइंड तामसिक होने लगता है, आप कुछ भी ज़्यादा पीसफुल नहीं सोचते, खुराफाती सोचने लगते हैं। खुराफाती से मेरा मतलब है कि कहाँ से आप ऐसी कुछ करें कि आपका बिना एफर्ट के काम होने लगे, या कुछ ऐसी बातें सोचते हैं जो कि एक रेगुलराइज्ड वे में नहीं आती हैं। तो साउथ ओवरऑल एक अच्छी दिशा नहीं है फेस करने के लिए, टीवी वॉल के लिए साउथ बिल्कुल भी अच्छी दिशा नहीं है। आप वेस्ट की दिशा में भी ना बैठें क्योंकि वेस्ट जल की दिशा मानी जाती है, वरुण देव इसके स्वामी हैं। हवा और जल दोनों इफेक्ट करते हैं इस दिशा को, यानी स्टेबिलिटी खत्म होने लगती है। सेम नॉर्थ वेस्ट के लिए भी होता है। तो वेस्ट में टीवी नहीं होना चाहिए, नॉर्थ वेस्ट में टीवी नहीं होना चाहिए, साउथ में टीवी नहीं होना चाहिए।
दिशा बची आपके लिए साउथ वेस्ट, बहुत ही डिजास्ट्रस डायरेक्शन है। अगर आप दक्षिण पश्चिम दिशा को फेस करके टीवी देखते हैं तो समझ लीजिए आपका माइंड करप्ट होने लगेगा, आप बुरी आदतों में फंसने लगेंगे, अल्कोहल, स्मोकिंग और ओवरऑल बहुत सारी ऐसी आदतें जो कि आपके जीवन को, आपकी लाइफ को स्पॉइल करने लगेंगी। स्पेशली ये टिप मैं आपके बड़े होते हुए बच्चों के लिए दे रहा हूँ कि साउथ वेस्ट की तरफ का टीवी बहुत ही खतरनाक है, बहुत ही डेंजरस है। So you should avoid the TV on the south west wall. अब आपके लिए दिशा बची साउथ ईस्ट। अग्नि की दिशा की तरफ अगर आप टीवी देखते हैं तो गुस्से में रहेंगे, लड़ाई झगड़े के मूड में रहेंगे, मारधाड़ के मूड में रहेंगे। कोई जरा सा भी आपको अपोज करेगा, अनकन्फ्रंट करेगा, आप कहेंगे कि मैं तो देख लूँगा तेरे को। ऐसे वर्ड्स निकलते हैं। एक नॉर्मल लैंग्वेज आपको बता रहा हूँ, तो उन नॉर्मल लैंग्वेज को अपनी लाइफ में मत लेकर के आइए, क्योंकि आपको नॉर्मल से थोड़ा ऊपर हट के काम करना है, थोड़ा सुलझना है, थोड़ा समझना है, ज़िंदगी को बहुत आराम से और शांति से चलाना है, क्योंकि शांति से कमाया गया पैसा ही आपको शांति देता है। अब तीन दिशाएं बचती हैं जो कि मेरी फेवरेट हैं, नॉर्थ दिशा, ईस्ट दिशा, नॉर्थ ईस्ट दिशा। नॉर्थ दिशा भगवान कुबेर इसके अधिपति हैं। अगर आप नॉर्थ की तरफ फेस करते हैं तो मानिए आपको कुबेर की कृपा प्राप्त होगी। कुबेर के लिए आप हमेशा असेप्टिव रहेंगे, यानी कि आप कुबेर की तरफ फेस कर रहे हैं। अगर किसी से कुछ लेते हैं, बैंक जाते हैं, कैशियर से डील करते हैं, एटीएम से पैसा निकालते हैं, तो एटीएम की तरफ फेस ही करेंगे ना। आपका एटीएम भगवान कुबेर है, एनी टाइम मनी, यानी कि एबंडेंस, प्रॉस्पेरिटी। तो नॉर्थ में टीवी लगाना है, कुछ नहीं करना है, प्रॉस्पेरिटी ज़रूर आएगी। ये छोटी-छोटी टिप्स हैं आपकी लाइफ के लिए। लाइव Vastu की टिप्स मेरी बहुत आजमाई हुई हैं और बहुत से लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आपकी बेस्ट विशेज़ हैं जो ये टिप्स यूज़ करते हैं। तो नॉर्थ की तरफ टीवी रखें और टीवी देखें। ईस्ट, आपके जीवन में अगर मान सम्मान नहीं है, बच्चे आपकी अवहेलना करते हैं, यानी कि आपकी बात नहीं मानते हैं, सुनते नहीं हैं, आपके एम्प्लॉयज़ आपकी बात नहीं सुनते हैं और आपके, आपको ओबे नहीं करते हैं, तो ईस्ट एक ऐसी दिशा है जहां पे आप ज़्यादा समय बिताइए। टीवी की बात कर रहे हैं तो टीवी की फेसिंग आप ईस्ट रखें, यानी कि जब आप टीवी देखें आपका फेस ईस्ट होना चाहिए। जीवन में मान सम्मान भी मिलेगा, प्रॉस्पेरिटी भी आपको मिलेगी। अब मैं नॉर्थ ईस्ट की बात करता हूं। बहुत ही अच्छी दिशा है, बहुत ही प्रॉस्पेरस दिशा है, भगवान भोलेनाथ की दिशा है। ये मेरे भगवान की दिशा है क्योंकि भगवान शंकर यहाँ वास करते हैं। ईशान, इसे ईशान बोलते हैं क्योंकि ईशान भगवान शिव का एक नाम है जो कि बहुत ही मीठा, बहुत ही शांत लगता है।
अगर आपको जीवन में कोई परेशानी है, किसी भी प्रकार की परेशानी है, क्योंकि लाइफ है, परेशानियां ज़रूर आती हैं, तो मैं कहूँगा कि ईशान की तरफ फेस कीजिए, नॉर्थ ईस्ट की तरफ फेस कीजिए और आपकी परेशानियां यूं दूर हो जाएंगी चुटकी बजाने में ही। यानी कि कुछ नहीं करना है, नॉर्थ ईस्ट की तरफ फेस करके बैठें, टीवी देखें और मेडिटेट करें। अपने आप में एक मेडिटेशन होता है। टीवी में एक सीरियल चल रहा है, एपिसोड चल रहा है, तो आप इतने गुम हो जाते हैं कि आपकी वो एक प्रॉपर मेडिटेशन हो जाती है। तो आप नॉर्थ ईस्ट में टीवी अगर लगाते हैं तो परेशानियां दूर होती हैं, जीवन में शांति आती है। जीवन में एग्रेसिवनेस बहुत ज़्यादा है, पैसा बहुत कमा लिया, शांति चाहिए तो अपना सेकंड टीवी आप नॉर्थ ईस्ट में लगाइए, so that you will get peace. Peace मिलेगा आपको। टीवी के आसपास अच्छे फूल रखिए, अच्छी अच्छी चीज़ें रखिए, कुछ अच्छे क्रिस्टल्स रख सकते हैं, कुछ कैंडल्स रख सकते हैं, सो डैट एनर्जी जो आ रही है आपके लिए अच्छी है। क्योंकि आप खाना अगर खाते हैं तो सिंपल दाल रोटी सब्जी नहीं खाएंगे और उसके साथ अचार, पापड़ और बहुत सारी दूसरी एकोलेड्स खाएंगे तो कितना अच्छा लगेगा। तो इसी तरीके से टीवी दिशा अच्छी चुनिए, अपने अकॉर्डिंग चुनिए, जैसा ज़िंदगी में चाहिए वैसा चुनिए और उसके आसपास कुछ ऐसी चीज़ें रखिए जो कि आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो और अच्छी एनर्जीज दें। मेरी यही कामना है कि आपके जीवन में लाइव Vastu अच्छी एनर्जीज लेकर के आए। ओम नमः शिवाय।
Subscribe now for interesting and knowledgeable videos by Dr. Puneet Chawla.